हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे आज की अपनी इस रीडिंग में कि आपके जो पार्टनर हैं आज सुबह सुबह वो आपसे क्या कहना चाहते हैं। ठीक है, रीडिंग का टॉपिक यही रहेगा हमारा। चलिए देखते हैं कार्ड्स की एनर्जी क्या बताती है। सुबह सुबह की बात ही कुछ अलग होती है, तो चलिए देखते हैं कि सुबह सुबह आपके जो पार्टनर है वो आपसे कहना क्या चाहते हैं। तो ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग होगी, कलेक्टिव रीडिंग होगी, इस बात का पूरा ख्याल रखना है आपको। ठीक है, चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। गाइड करें angels, universe, ancestors. Okay, five of wands, okay, the emperor, just a minute, focus कीजिए आप। यहाँ मेरे पास page of wands, queen of pentacles, okay, four of swords, okay, यहाँ मेरे पास टेन ऑफ वॉन्ड्स, ओके, यहाँ है मेरे पास six of pentacles, okay, the high priestess का कार्ड है, द मैजिशियन एंड uh, मेरे पास जस्टिस का कार्ड है। एक लास्ट कार्ड निकाल रही हूँ मैं आपके लिए, द वर्ल्ड का कार्ड है। Okay, so bottom of the deck है यहाँ पे six of wands. Okay, so after Valentine आपके पार्टनर आपसे क्या कहना चाहते हैं ये हम देख रहे हैं। तो देखिए आज आ, मैं देख पा रही हूँ कि आज सुबह सुबह देखिए आपके पार्टनर का माइंड काफ़ी फ्रस्ट्रेट था। देख रहे हो यहाँ पे फाइव ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी रही है। ये पर्सन कहना चाहते हैं यार लड़ाई झगड़ों में क्या रखा है, लड़ाई झगड़ों में रखा क्या है, तुम मेरे से इस तरीके से खफा क्यों हो, तुम मेरे से इस तरीके से नाराज़ क्यों हो, प्लीज़ ऐसा मत करो, ऐसी चीज़ें मत करो, ऐसी बातें मत करो जिससे हम दोनों अलग हो जाएं। हम दोनों को एक दूसरे से अलग नहीं होना है, हम दोनों एक दूसरे से अलग ना हो, इसके लिए कोई उपाय करो। इतना ज़्यादा सोचो, इतना ज़्यादा जो हम दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, जो लड़ाई हैं, जो झगड़े हैं, कम से कम उसको ख़त्म करने का प्रयास करो, क्योंकि उन सारी चीज़ों में तो कुछ रखा नहीं है, है ना। उन सारी चीज़ों में कुछ नहीं रखा है, लड़ाई झगड़ों में कुछ नहीं रखा है। मैं चाहता हूँ कि मैं भी अपना ईगो कम करूँ, मैं भी अपना एटीट्यूड कम करूँ। मैं नहीं चाहता कि मतलब मैं इस ईगो के साथ, इस एटीट्यूड के साथ, तुम्हारे साथ मैं ऐसा करूँ।
देखो, ईगो में रह कर के हम दोनों ने ही एक दूज-, दूजे को अलग किया है, या हम दोनों ने ही एक दूसरे को वो सेटिस्फैक्शन नहीं दी है जो हम दे सकते थे, जो हम कर सकते थे, जो हम बहुत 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 स्पेशल कर सकते थे, लेकिन शायद हम दोनों ने वो किया नहीं, हम दोनों में वो हुआ नहीं। मैं तो तुमसे यही कहना चाहता हूँ कि देखो, कल भी तुम मेरे दिल में थी या थे और आज भी हो। बहुत पेन हो रही है मुझे, बहुत पेन हो रही है। मुझे ऐसा लगता है जैसे कि जो भी चीज़ें हो रही हैं ना, ये मेरे मतलब कि सोच से बाहर है। मैंने हमेशा तुम्हारा इंतज़ार किया, हमेशा तुम्हारे लिए, तुम्हारा एकदम मैंने दिल से इंतज़ार किया है। मैंने चाहा है कि तुम मेरे मतलब एकदम से तुम मेरे करीब आओ। मैं तुमसे कभी भी दूर नहीं जा सकता, मैं तुमसे कभी भी बिल्कुल भी दूर नहीं जा सकता। मैंने तुम्हें अपने दिल के हर कोने में मैंने तुम्हें रखा है, दिल के हर कोने में मैंने तुम्हें बसाया है। मैं सच में जानता हूँ इतना, मैं सच में तुम्हें इतना ज़्यादा कहना चाहता हूँ, इतना ज़्यादा कर देना चाहता हूँ कि फिर तुम्हारे लाइफ में ना किसी और की चाहत तुम्हें भी ना हो और मुझे भी ना हो। देखो, तुम्हें तो मैंने ऑलरेडी अपनी मिसेस बना ली है या मिस्टर बना लिया है अपने मन में। मैंने इतना ज़्यादा किया है, इतना ज़्यादा किया है कि मतलब उसकी कोई हद नहीं है। बहुत ज़्यादा प्यार किया है मैंने तुमसे, बहुत ज़्यादा। और देखो, मैं तुम्हें उस तरीके से देखता हूँ, उस तरीके से मैं तुम्हें फील करता हूँ जिस तरीके से शायद शायद तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा। मैं तुमसे यही कहना चाहता हूँ कि यार तुम मेरे दिन रात हर हर तरफ के सोच में तुम ही तुम जो है ना हो। मैं कितना भी परेशान रहूँ, कितना भी परेशान रहूँ, कितना भी परेशान रहूँ, लेकिन उस, उस परेशानी में भी तुम मेरे साथ होती हो। उस परेशानी में भी तुम्हारा और मेरा जो साथ होता है वो बहुत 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 ज़्यादा स्पेशल होता है।
मैं तुमसे कभी भी दूर नहीं होना चाहता या दूर नहीं करना चाहता खुद से तुम्हें। और क्लियर है कि मैं तुमसे इतना ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, इतनी ज़्यादा मेरी अटैचमेंट है कि मैं तुमसे, देखो फैमिली है, परिवार है, तो वो लोग प्रेशर तो डालते ही डालते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि मैं ना तुम्हें इस तरीके से तकलीफ़ में देखना चाहता हूँ, ऐसा नहीं है। मैं तुम्हें दर्द में नहीं देखना चाहता। ओके, सो uh, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ये पर्सन कहना चाहते हैं कि यार सारे गिले शिकवे दूर क्यों नहीं करते हम लोग, सारे गिले शिकवे सब दूर करते हैं और हम दोनों एक दूसरे के साथ आते हैं, हम दोनों एक दूसरे के साथ बहुत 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 ज़्यादा हैप्पीली रहेंगे। मैं जानता हूँ कि तुम भी मेरे साथ आना चाहते हो या चाहती हो, मुझे भी पता है कि तुम्हारा भी इंटरेस्ट है, तुम भी मुझसे दूर होना तो नहीं चाहते या नहीं होना चाहती, लेकिन मुझे लगता है कि तुम्हारा थोड़ा सा मन जो है ना, थोड़ा सा मन डाउट में जा रहा है, तुम थोड़ा सा डाउटफुल एनर्जी में मुझे लगते हो, लेकिन तुम अपने मन से, अपने दिल से ये डाउट निकाल दो, क्योंकि मैं तुम्हारा साथ हमेशा के लिए दूंगा, मैं तुम्हारे साथ जो है ना जस्टिस ही करूँगा। मुझे पता है कि किसी के साथ गलत करने का क्या रिज़ल्ट होता है। सो, किसी के साथ गलत नहीं करना चाहिए और किसी के साथ गलत करके इस रिश्ते को निभाना चाहिए, निभाना ही चाहिए। देखो, मैं कभी भी किसी को लेकर के इतना ज़्यादा श्योर होकर के नहीं बोलता, श्योर होकर के नहीं करता, लेकिन जो तुम कर रहे हो, जो तुमने किया है, देखो कहीं ना कहीं वो दिल मचलेगा ज़रूर, ठीक है। देखो, हम दोनों के बीच में जो भी रहा है, हम दोनों एक दूसरे के साथ अगर कॉम्प्रोमाइज़ कर ले, हम दोनों एक दूसरे के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करके इस रिश्ते में अगर आगे बढ़ें, ठीक है, तो बहुत कुछ हो सकता है, बहुत सारी कुछ चीज़ें हो सकती हैं। लाइफ को एडजस्ट एडजस्ट करना, लाइफ को थोड़ा आगे लेके जाना थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर है, बट ऐसा नहीं है कि आ, ऐसा नहीं है कि हम दोनों अलग-अलग हैं। हम दोनों एकदम से अलग-अलग होता है ना कि मैं अलग, तुम अलग, तुम अलग, तो वो वाली एनर्जी मुझे नहीं है। मैं सिर्फ तुम्हारे लिए जो है फील करता हूँ, तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए अपने दिल में जो फीलिंग्स हैं, तुम्हारे लिए अपने दिल में जो ख्वाहिशें हैं, वो रखना चाहता हूँ। मैं तुम्हारे लिए इतना ज़्यादा जो है तकलीफ़ फ़ील नहीं कर सकता, ठीक है। मैं तुम्हारे दर्द को, मैं तुम्हारी तकलीफ़ को, है ना, जानता हूँ, क्योंकि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, मैं तुमसे एकदम ट्रूली प्यार करता हूँ। अगर तुम मुझे जानना चाहो, तुम मुझे पहचानना चाहो, अगर तुम मुझे मौका दो तो शायद मैं तुम्हारे उस उस दर्द को, उस तकलीफ़ को समझ भी पाऊँगा और तुम्हें वो बता भी पाऊँगा कि मैं कितना ज़्यादा प्यार करता हूँ तुमसे। तुम्हें मैंने अपनी पूरी दुनिया माना है, पूरी दुनिया, और उस दुनिया में कहीं ना कहीं मैंने सिर्फ तुम्हें देखा है, सिर्फ तुम्हें, मैंने सिर्फ तुम्हें चाहा है। तुम मेरी चाहत में हो, तुम मेरे दिल में हो, तुम मेरे मतलब सब कुछ मैंने तुम्हें माना है, सब कुछ मैंने तुम्हें जाना है, सब कुछ मैंने तुमसे मैंने तुमसे यही एक्सपेक्ट किया है कि तुम जो है ना मुझे मुझे तुम जो है ना मुझे दोगे जो मुझे चाहिए। मैं जानता हूँ कि तुम्हें मेरे साथ जो रिलेशन रखना है वो रिलेशन मैं ना किसी और के साथ, देखो मैं विजुअलाइज़ नहीं कर सकता, मैं विजुअलाइज़ बिल्कुल भी नहीं कर सकता, विजुअलाइज़ मैं बिल्कुल भी नहीं कर रहा हूँ। ऐसा है कि मैं लाइफ को थोड़ा सा आ, थोड़ा सा चेंज करना चाहता हूँ मैं लाइफ को, ठीक है, थोड़ा सा मैं चेंज करना चाहता हूँ मैं लाइफ को। ऐसा नहीं है कि तकलीफ़ दे करके, दर्द दे करके, है ना, तुम्हें उस तरीके से मैं नहीं देख सकता। मैं तुम्हें जो है ना जिस तरीके से मैं चाहता हूँ कि तुम्हारे लाइफ में मैं आऊँ, है ना, उस तरीके से मैं तुम्हारी लाइफ में नहीं आ पा रहा हूँ, वो अलग की बात है, वो अलग की बात है। मैं तुमसे बहुत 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 ज़्यादा प्यार करता हूँ। देखो मेरे मेरे जो दिल की फीलिंग्स है, मेरे दिल के जो इमोशंस हैं ना, वो तुम्हारे लिए क्लियर हैं। तुम उन बातों को नहीं समझते हो, तुम उन चीज़ों को नहीं समझती हो। मैं तुम्हें समझाने की कई बार कोशिश कर चुका हूँ, लेकिन शायद शायद तुम्हें नहीं समझ में आता है, पता नहीं आ, क्यों क्यों ऐसा मैं अकेलापन फील कर रहा था। कल भी बहुत ज़्यादा अकेलापन फील हुआ, कल भी ज़्यादा मतलब बहुत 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 अकेलापन फील हुआ। ऐसा लगता है जैसे कि मैं मैं उस तकलीफ़ को, उस दर्द को ना कभी भी, कहते हैं ना कि आ, मेरे लिए झेलना बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है, तो मैं झेल नहीं सकता। मैं लाइफ को ना थोड़ा सा कहते हैं ना कि चेंज करना चाहता हूँ, मैं लाइफस्टाइल को चेंज करना चाहता हूँ।
मैं अपने आप को थोड़ा सा बदल के रखना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि थोड़ा सा मैं बदल करके रखूँगा, चीज़ों को रखूँगा तो कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें शायद बदल जाएंगी, शायद कुछ अच्छी हो जाएंगी, ठीक है। इसलिए मैं तुमसे मतलब यही कहना चाहता हूँ कि सारे गिले शिकवे दूर करते हैं और अब मिलते हैं, बातें करते हैं, ठीक है। सो ओवरऑल रीडिंग में मुझे यही दिख रहा है आपके कार्ड्स में। I hope reading आपके साथ रेजोनेट की होगी। रेजोनेट की है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं फिर आपसे किसी नई रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।